तो मैं Venom the last dance के ट्रेलर में Venom के लिए उतना एक्साइटेड नहीं हूँ, मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ नल की वजह से, जिसे हमें इस ट्रेलर में टीज कर दिया गया है, जो कि है God Of Symbiotes.
Knull.
और ये अंधेरे का बादशाह है, जो कि हमने इस ट्रेलर में भी देखा है। और जिन सिम्बियोट्स को देखकर हमारी फट जाती है और हम ये समझते हैं कि ये कितने ज्यादा पावरफुल है। और आप Venom को ही देख लो ना, वो कितना ज्यादा पावरफुल है, तब सोचो नल कितना ज्यादा पावरफुल होगा जिसने इन सब को बनाया। और जैसा कि इस ट्रेलर में दिखाया गया है कि वो एक अंधेरी जगह में है और वो एक थ्रोन में बैठा हुआ है। और कॉमिक्स में भी ये एक वर्ल्ड नाम के जगह पे रहता है, नहीं वो लोकी वाला नहीं, ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर रोशनी का एक कतरा नहीं है और वो अपने थ्रोन पे बैठे रहता है और सिम्बियोट से अपने काम करवाता है। और मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि अगर ये इस मूवी का मेन विलन है तो Venom इससे लड़ेगा कैसे, क्योंकि ये Venom से बहुत ज्यादा पावरफुल है, इतना कि आप कंपेयर भी नहीं कर सकते, क्योंकि इसने सेलेस्टियल को भी मारा है। और जैसा कि Venom लिविंग चीज के साथ बॉन्ड करता है, जैसे इंसान, घोड़े हो गए, और जैसा कि ट्रेलर में दिखाया वो एक जगह मछली के ऊपर भी कंट्रोल करता है, पर नल सेलेस्टियल से बॉन्ड हो सकता है और उसने ये किया भी है। पर सवाल ये आता है कि अगर नल इतना ही ज्यादा पावरफुल है तो वो अब तक दिखा क्यों नहीं और उसने पूरी दुनिया में कब्जा क्यों नहीं किया। जैसा कि वो अंधेरे को पसंद करता है तो वो पूरे यूनिवर्स में अंधेरा लाना चाहता था फिर से, तो इसके पीछे भी सिम्बियोट्स का ही हाथ है। सिम्बियोट्स ने उसे एक जेल में बंद रखा है जिसका नाम है क्लिंटार, और वो जेल पूरी सिम्बियोट से ही बनी हुई है। और नल ये जेल में कैसे जाता है और सिम्बियोट्स इसे कैद क्यों करते हैं, इसके पीछे एक बहुत लंबी कहानी है, पर टेंशन नहीं, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। दरअसल यूनिवर्स के क्रिएट होने से पहले ही नल यहाँ एग्जिस्ट करता था और उस वक्त यूनिवर्स में कोई भी लाइट नहीं थी, टोटल डार्कनेस था, जहाँ पे नल आराम से अपनी जिंदगी काट रहा था। पर अचानक ही कुछ सेलेस्टियल वहाँ आ जाते हैं और वो यहाँ लाइफ के क्रिएशन करने लगते हैं, जिसके लिए उन्हें लाइट की जरूरत थी, तो वो यहाँ लाइट लाते हैं। पर ये नल को अच्छा नहीं लगता और वो उनसे जाके बात करता है, पर सेलेस्टियल इसके ऊपर ध्यान नहीं देते और उन्हें लगता है कि ये कोई नॉर्मल सा जीव है। पर तभी नल अपने परछाई के अंदर हाथ डालता है और वहाँ से एक सॉर्ड निकलता है जो कि था नेक्रो सॉर्ड, और वो उस सॉर्ड से एक सेलेस्टियल की मुंडी ही काट देता है, जिसे हम अभी गार्डियन ऑफ द गैलेक्सी में नो वेयर के नाम से जानते हैं। और ये देख के बाकी के सेलेस्टियल वहाँ से भाग जाते हैं, पर लाइफ का क्रिएशन रुका नहीं था। इसके बाद नल अपने नेक्रो सॉर्ड से एक के बाद एक सेलेस्टियल्स और गॉड्स को मारने लगता है ताकि वो लाइफ का क्रिएशन ना कर पाए। और इसी लड़ाई में वो एक बार एक ऐसे गॉड से भिड़ जाता है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल था, और वो दोनों लड़ते लड़ते एक प्लेनेट पे गिर जाते हैं जहाँ पे कुछ धार्मिक लोग रहते थे, और उसी में से एक बंदा था जो कि गॉड्स के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा था। और जब उसके प्लेनेट में आकर नल और वो गॉड गिरते हैं तब वो बंदा नल के नेक्रो सॉर्ड को लेकर उस गॉड को मार देता है, और वो बंदा और कोई नहीं गॉड द गॉड बुचर था, जिसके पास नल की नेक्रो सॉर्ड आ गई थी। और उसके बाद उसने क्या तबाही की वो तो आपको पता ही होगा। तो सोचो जिसके वेपन से गॉड द गॉड बुचर इतना ज्यादा पावरफुल हो सकता है कि वो सब गॉड को मार सके, तो असली नल कितना ज्यादा पावरफुल होगा। और कहानी यही खत्म नहीं होती, इस लड़ाई में नल बहुत ज्यादा घायल हो जाता है और वो अपने आप को ठीक करने के लिए एक जगह पे चले जाता है जहाँ पे उसे कुछ चिपचिपी सी चीज मिलती है, और वो उन चीजों को लिविंग चीज के साथ बॉन्ड करके सिम्बियोट्स बनाता है। और उसके बाद वो बनता है द God Of symbiotes, और वो अपने सारा काम सिम्बियोट से ही करवाने लगता है। पर आस्ते आस्ते सिम्बियोट्स को पता चल जाता है कि ये हमारे साथ कुछ सही नहीं हो रहा है और वो लोग बगावत कर देते हैं और बहुत मुश्किलों के बाद उसके उसके थ्रोन के साथ ही वहाँ पे कैप्चर कर लेते हैं और बहुत सारे सिम्बियोट्स मिलकर एक प्लेनेट बना लेते हैं। और यही एक वजह है नल के अब तक नहीं दिखने का। पर इस ट्रेलर को देख के लग रहा है कि नल अभी फ्री हो चुका है और शुरू शुरू इस ट्रेलर को देख के लग रहा था कि ये सारे सिम्बियोट्स Venom के लिए आए हैं और वो इसे ले जाना चाहते हैं। पर जब यह नल की एंट्री हुई तब मुझे समझ में आया कि ये सिम्बियोट्स Venom को लेने नहीं आए, बल्कि वो नल से भाग रहे हैं होस्ट की तलाश में, क्योंकि उन सब का माइंड एक दूसरे से कनेक्टेड है और उन्हें पता है कि Venom अर्थ पे है और वो ह्यूमन होस्ट के साथ जुड़कर बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका है, तो वो भी पावरफुल होना चाहते हैं कि वो नल से बच सके। और हमें इस ट्रेलर में जितने भी सिम्बियोट्स दिखाए गए वो शायद आखिर में Venom के साथ मिलकर नल से लड़ेंगे, क्योंकि अकेले Venom नल से कभी जीत ही नहीं सकता, उसके सामने खड़ा तक नहीं हो सकता। और पता नहीं ये सारे सिम्बियोट्स मिलकर भी नल को हरा पाएंगे कि नहीं। तो मुझे बस इस बात की टेंशन है कि सोनी और विलन्स की तरह इस विलन को वेस्ट ना कर दे, क्योंकि ये थैनोस से भी बड़ा थ्रेट है जिसे अपना एक सागा मिलना चाहिए। और अगर सोनी अपना दिमाग लगाकर Venom से नल को कुछ ही फाइट में हरवा दे तो पक्का ये मूवी पिटने वाली है, क्योंकि जिन लोगों ने भी Marvel कॉमिक्स पढ़ी है उन्हें पता ही होगा कि सेंट्री कौन है और वो सुपरमैन लेवल की पावर्स रखता है, पर नल ने उसे अपने हाथों से ही दो टुकड़ों में बांट दिया था, तो इतना ज्यादा पावरफुल नल। और बस देखना यह है कि सोनी नल को इस मूवी में कैसे दिखाता है, या फिर जैसे Marvel ने गौर को वेस्ट कर दिया, ये विलन ना वेस्ट हो जाए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और comment जरूर कीजिएगा कि नल के बारे में आपके क्या विचार है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।